हम बात कर रहे हैं राजस सुप्रीमों लालू परसाद यादों के उस बयान की जिसमें लालू परसाद यादों ने एक बर फिर से नितीश कुमार को ललका रहा है आपको बता दे कि बिहार की राजधानी पटा में समवाद भवन के अंदर मीडिया से बाचीत में नितीश कुमार ने महागडबंदन के भविश्य पर सवाल क्या उठाया कि राजस सुप्रीमों लालू परसाद यादों का उन पर बयान आता है और उनको ललकारते हुए कहते ह कि जिसने उनको मुख मंतरी के गद्दी पर बैठाने का काम किया आज नितीश कुमार उसके भविश्य की बात कर रहे हैं हम सबसे पहले देखते हैं कि लालू परसाद ने अपने टुटर हैंडल पर क्या लिखा है ये लालू परसाद यादों का टुटर पेज है आप इसको देख सकते हैं इस पे उन्हों लिखा है कि महागडबंदन का कोई भविश्य नहीं है नितीश कुमार उसके रहे हैं उसके आगे लालू परसाद यादों का निशाना सुरू होता है उन्होंने आगे लिखा है कि जो आदमी महागडबंदन के वोट से कुर्सी पर बैठा है जिसने दिन दहाडे जनादेश की डकैती और 11 करोड बिहारियों के जनादेश का अपमान किया है, वो किस जुबान से महागडबंदन का भविश्य बता रहा है। ऐसे पल्टू और दगाबाजों को शर्म भी नहीं आती है। तो जाहिर है लोगसवा चुनाओ करीब आ रहा है और इसको लेकर के तमाम राजनितिक पार्टियां आपने बयानों को भुनाने की कोशिश कर रही है। राजनित के नए नए औसर की तलास की जा रही है। आरक्षन का मुद्दा हो या फिर आज बिहार बंद का मुद्दा हो सभी में राजनितिक पार्टियां आगे दिखाई दे रही हैं इस बीच राजा सुप्रीमो लालू प्रसाद यादों का मुख मंत्री नितिश कुमार पर ये बड़ा हमला है। मुख मंत्री नितिश कुमार के बयान पर लालू प्रसाद यादों का सीधा सीधा तंज सामने आया है। मुख मंत्री नितिश कुमार ने महागडवन्दन की बिहार के राधानी पटना में हुई बैठक को ले करके सवाल उठाय थे। उन्होंने सडक शाब तक कह दिया था। आपको बता दे कि मुख मंत्री नितिश कुमार ने ये बाते मीडिया से बाचीत न कही थी कि सडक से उठा कर कि किसी को भी शामिल कर लिया जा रहा है। भविश नजर आ रहा है साफ साफ उस पर आप लालू प्रसाद यादो का तंज इस से पहरे तेरस्वी यादो भी हमला कर चुके हैं। लगतार महागर बंदन के नेताओं के तरफ से नितिश कुमार टार्गेट पर हैं और अब लालू प्रसाद यादो की ललकार। हमारे यूटूब चैनल पर जाईए उसको सब्सक्राइब करिए इसके साथी साथ हमारे फेल्जू पेज को भी जरूर लाइक करें ताकि हर छोटी बड़ी खावर के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुचती रहें।